वाहिगुरु जी का खाल सा वाहिगुरु जी की फते गुरुबानी मतावक वाहिगुरु जी दा एक महान गुण है निर्पाव जिस दा मतलव है के एकाल पुर्खनू किसे भी परकारदा डर जा अंदेशा नहीं है पर इंसान नों रोहानिया दी उच्ची वस्ता ते पुजण तो पहला किसे ना किसे तरह दा डर व्याप्या रहेंदा है आपा इस वीडियो विच विचार करांगे के डर की है अते जीव किमे निर्पाव हो सक्दा है डर दा अर्थ की है डर एक बहुती फजूल चीज़ दा नाम है एक कालपनिक जा ख्याली चीज है जो केवल जहन विच हुंदी है अते हकीकत विच वापरी नहीं हुंदी डर असल विच एक खद्शा जा अंदेशा है कि साडे नाल कुझ माड़ा हो सक्दा है याद रखो डर केवल एक ख्याली चीज है इस दी हकीकत कुझ भी नहीं जमेके हैं नेरे विच इंसान नूँ ए डर हुंदा है कि किते साप डांग ना मार देवे जा कितेओं कोई चोर जा माड़ा अंसर साड़ा कोई नुकसान ना कर देवे होया कुझ नहीं हुंदा बस फजूल ही चिंता बनी रेंदी है कि कुझ हो सक्दा है इसे दा ना डर है कुदर्ती तौरते साड़े अंदर डर शायद इसकर के हुंदा है ता कि असी लापरवाही ना करिये अते इतियात वरतिये पर वदे होय डर ने साड़े अंदर कुझ होरी हलात बना देटे है संसारी डर हजारां के समदे है जिना विच्चों कुझ मुख डर है मरन दा डर स्रीरिक नकसान होन दा डर निक्ट वरतियां दे खुसन दा डर ता अनदालत आते अपनियां होर चीजां लूज गर्न दा डर गर्चे इजद आभरू खराब होन दा डर इस तों अलावा छोटे मुटितां हजारां ही डर है जिमें उचाइआं दा डर पीडी थां दे होन दा डर बहुत लोकां वीच होन दा डर एकाल्यादा डर सापदा डर पूतां दा डर बिमारियां दा डर, पाणी दा डर एदा दे बहुत डर हान विद्वानना ने इस तरह दे हजारां ही डर लिखे होई हान जो के लोकानू अकसर चिंबडे रहें दे हान डर कित्थों उपजदा है? डर दी उपजद हम मैं तू है मैं हाँ, मैं ए स्रीर हाँ एजो सानू गल्त फैमी है के असी स्रीर हाँ एडर दा मूल है अते क्योंकि स्रीर बिंशनहार है इसलोई सानू सदा अपनी स्लामती दा फिकर ही लगया रहनदा है जेसानू पता होई के सदा आपपा जां आत्मा ता राम दी आंस है अते ओ ना बिंशनहार है ता है आसी उसे तत छेड़ ही निर्पा हो जाईए जो गुर्मख नाम बाणि दी क्माई नाढ हम्मे दा नास करदी है उना दा हर प्रकार दा डर्वी खटम हो जांदा है क्योंकि उना नू पता लाग जांदा है क्या ओ स्रीर नहीं बलके आत्मा है जिदा पाव है के औना दा किसे तरा दा दा नुकसान कदे हो ही नहीं सकदा उन निर्पाव ओजान दे हैं सो डर दी जो मुडली उपज है ऊ हॉँ मैतों है लोब करके आसी संसारी निरजीव चीजां दी पकड राख दे हैं अते इस कार के उना चीजानों असी लूज नहीं करना चौन दे। इस प्रकार लोब कार के भी डार उपजदा है कि किते सद्धा पैसा, जांसा ड़कार, जांसा डी नौकरी खुसना जावे। मो दा अर्थ है जीवत लोकांदी जिमें के सके संबंध्या नी पकड जां उना नाल लगाव। असी अपने सक्यानों अपने तों दूर नहीं करना चौन दे। साननों उनानों लूज करन दा डार सदा लग्या रेंदा है। एस प्रकार मो कारन भी डार उपजदा है। क्रोध, लोब, मो अटे हंकार कारके डार उपजदा है। अते जो गुर्मुख पंजा में कारा तों मुक्त हो जानदा है और डार तों भी मुक्त हो जानदा है। रब्भी डर अते दुनियावी डर। गुर्बाणी ने सिंसारी डर दे मुकावले अकाल पुर्ख दे डर नो श्रेष्ट मन्या है। जे अकाल पुर्ख दा डर उपजावे तां फिर सिंसार दा डर खतम हो जानदा है। अते जे इंसान रब्भी डर करना छट दे वे तां उसोपर अनेका सिंसारी डर ब्याप जानदे हन। बाणी वेचे के कमाल दी पौड़ी है जो सिंसारी डर अते रब्भी डर दी गल बहुत खूपसूरती नल कर दी है। ये पक्त कबीर जी दी बावन खरी विचों उन्नी में पौड़ी है। ये रब्भी डर पैदा हो जावे तां सिंसारी डर चला जानदा है। ताँ डर में डर रहा समाई, पाब के रभी डर विच सिंसारी डर समा जानदा है, पाब खतम हो जानदा है, जो डर डर है ताँ फिर डर लाग गए, इस दापाब बहुत दूंगा है, हजूर ने एक पंगती विच सारी दुनिया बंद कर देती, केंदे जे बंदा रब्बी डर तों डरे पाव रब्बी डर नू अपने अंदर ना टिकावे तां संसारी डर फेरा चेंबड़दा है इस पौड़ी तो पता लगदा है कि संसारी डर दा इलाज रब्बी डर है उन विचार एक करनी है कि रब्बी डर की है गुर्मक किशोर अवस्था पा मुडली आत्मक अवस्था विच अकाल पुर्खदे बनाये हुए कर्मा दे सिस्टम दा डर उपजदा है कि जे मैं माडा कर्म कीता ता मैंनू माडा फल पुगतना पवेगा मैंनू सजा मिलेगी अगे तारमराई दी कचैरी विच लेखा होन तो बाद नर्क पोगणा पवेगा अते बाद विच इस दुनिया विच चुरासी लख जोन पोगणी पवेगी इस डर कार्ण गुर्मक पाप करन तो संकोच करदा है ये डर ताँ पुजदा है जे जीवनू गुर्वानी दे बचना ते पुरोसा होगे के पापान दी सजा अवश्य पुक्तनी पेंदी है ये पहली किसमदा रभी डर है अते इस डर नाल इंसान दी पाप करन दी बिर्ती नू ठल पेंदी है जदों गुर्मुख पापान तो संकोच करके नामबानी दे सिवन विच लगदा है ता उनू रास ओन लगपेंदा है गुर्मुख नू अकाल पुरख दी हाजर हजूरी महसूस होन लगपेंदी है किते किते कोई आत्मक चलकारा भी पेंद लगपेंदा है ओदी प्रीत अकाल पुरख नाल पैजान दी है ए प्रीत ए मुहबते इलाही जो खुदाई दी बंदगी करदेयां प्रापत हुन दी है गुर्मुख दर्वेश नू अत्त प्यारी हुन दी है ओ किसे भी कीमत ते गोविंद नाल प्रीत टुटन नहीं दे सक्दा एस प्रीत दे टुटन दे डरों ओ आपना कोई भी कदम गुर्मद दे दसे मारगतों ओट नहीं तरदा ए प्रीत टुटन दा डार बहुत निर्मल डार है जो गुर्मुखान नू कदे भी पाप करना ता एक पासे रहा पाप करन बारे सोचन भी नहीं दन दा गुरुजी दा पैरखन वाले गुर्सिक गुरुजी दे हर हुकम नू कमाउड लई तात पर रहन दे हन अते पामे हुकम छोटा होए पामे वड़ा ओ एक एक हुकम पिछे अपनी जान कुर्बान करन नू त्यार रहन दे हन अजेहे गुर्मुख दी हर मैदान फते हुन दी है अते गुरुजी लोक पर लोक विच उदी लाज राख दे हन ए दूजी तरान दा रब्बी डर है एक हो रब्बी डर जो गुर्मुख खानो पहली आत्मक अवस्था तो लेके सिखर लिए वस्था ता करेंदा है उसनो अदव केंदे हन गुरु के सचयार सिख गुरुजी दा गुरुबानी दा शष्टरां दा उते गुरुजी नल बावास्ता हर चीज दा सिथकार तैदलों कर दे हन जो गुर सिख गुरुजी दा एहसान मनदा है के गुरुजी ने सिखी बक्ष के महान परोपकार कीता है तो गुरुजी दे सथकार पिछे जान तक वार दन दा है सो गुरुजी दा बाणी बाणे दा पते गुरुजी दे रहतां बहतां दा अदव करना ए तीजी किसम दा रभी डर है गुर्बाणी ने रब्भी डर नाल सबंदत एक बहुती दिलचस्प अवस्था दी गल कीती है जो उदोंवा परदी है जदों पोग खलोते गुर्मक वाहे गुरुज सहीव दी सेवा कर दे उस नाल एकमेक हो जान्दे हन उस अवस्था विस जाके रब्भी डर्दावी खात्मा हो जान्दा है क्योंकि जदपाग्त अते वाहे गुरुजी विच कोई विथी नहीं रहें दी ता डर कादा इस अवस्थानों शिरी गुरु अंगर देव जी ने इस पंगती विच बहुत खूब निरूपन कीता है एक ने ही चाकरी जदपाख खसम ना जाए नानक सेवक कांडी है जे सेती खसम समाए अगर दी विचारनों समेड़े हुए संखे पिच डर बारे गुर्बानी फरमान अते उना नुक्तेयां ते विचार कारदे हाँ जिनना नालसी डरतों छुटकारा पा साकदे हाँ अकाल परखदी हस्ती ते पूरा यकीन रखना लाजमी है अकाल परखदी हाजर नाजर मनननाल संसारदा डर दूर हो जानदा है जिते चानन होवे उते है निरा नहीं हो साकदा अते जिते वाहिकरूदी हाजरी मननी जावे उते डर नहीं हो साकदा सो रबदी हस्ती ते पूरा यकीन करके संसारी डार दूर कर देना चाहिदा है अकाल पुर्खदा निर्मल पौ आपने अंदर पैदा करनार संसारी डार चला जानदा है इस रबदी डर दी मेंमा कथी नहीं जा सकती क्योंकि एस पैतों बिना पक्ती थाई नहीं पैंदी अते नाहीं पक्ती दी लाग ही लग दी है रबदी पैतों बिना कीते तार्मक कम परवान नहीं हुंदे पैदन लागना लग गई नामन निर्मल होए बिन पैकर्म कमावने चुठे ठाउना कोई डर्दी हस्तीनों समझो के डर है की डरता एक ख़द्शा है के कुझ बुरा हो सकदा है डर्दी हकीकत कुझ भी नहीं डर्दा निवास साड़े मानविच हुंदा है पते पूरी तरह साड़े एक त्यार विच है कैसी डर्णों अपने मानविच्चों दूर कर देए आम तौरते 90% डर जो साड़े मानविच हुंदे हन कदे पूरे नहीं हुंदे एमें ही मांदी कलपना हुंदी है कि ए हो जाओ जा ओ हो जाओ पर हुंदा कुछ भी नहीं डरना नहीं चाहिदा क्योंकि इस डर्दे नाल सहते भी माड़ा असर पेंदा है पाप ना करो बाणी दा फुर्मान है कि जो पाप करदा है वो सदा डर्दा रहनदा है अति जो तर्मी हुनदा है उस अधा खुश रहंदा है। वहे ग्रु जी तो बिना किसे पास ताक्त नहीं है, जो ताक्त लोकां कोड है, सो राबदी दिती हुई है। ए अटाल्ल विश्वाश गुर्मखानू हुन्दा है। इस करके ओ किसे वी दुन्यावी बंदेतों, जां दुन्यावी आफ़तों नहीं डर दे। ओ काल पुर्ख दे आसरे निर्पा और रेंदे हन। इसले गुर्मक कदे किसे तो नहीं डर दा। गुरू जी किर्पा करन के आपां अपने अंदर रब्बी डर पैदा करके संसारी डर तों मुक्त हो जाए। एक वाहे गुरू जी दा डर ऐसा निर्मल है कि इस नल हजारां खद्शे, अंदेशे अते दुन्यावी डर दूर हो जांदे हन। सही मैने विच ओहो ही नर्पाव हो सकदा है जो नर्पाव वाहे गुरू जी नल जोड़ जावे। वाहे गुरू जी नल ओही जोड़ सकदा है जो गुरू नल जोड़ जावे। झाल झाल झाल